Hello everyone welcome to the channel Right Directions by Saleem इस वीडियो में हम डाइजेशन अब्जॉर्प्शन का कुछ डिटेल में ये डायग्रामेटिक पोर्शंस अच्छी तरह देखेंगे। उसके साथ साथ हम 33 थ्री एम भी इसी वीडियो में पढ़ेंगे। ध्यान से सुने कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो मेडिकल फील्ड में हो या कोई और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। डाइजेशन एंड अब्जॉर्प्शन ठीक है, डिटेल में देखते हैं। तो यार Human Digestive सिस्टम जो है human digestive system comprises of alimentary canal जो कि एक लॉन्ग ट्यूब है, आठ से दस मीटर तक होती है, ठीक है, यहाँ से लेकर नीचे एनस तक। And its associated digestive gland जैसे salivary gastric pancreatic intestinal gland ठीक है। ये हम पहले मेन डायग्राम देखते हैं, ठीक है ना। ये आ गया माउथ ओरल कैविटी ठीक है ना। ये बीच में टंग है देन फेरिंग्स है, इन सभी का डाइजेशन में रोल है, ठीक है ना। हाँ ये फेरिंग्स है, ये आ गया एसोफेगस ठीक है। उसके बाद ये नीचे है लीवर और ये है स्टमक ठीक है। और यहाँ पे आ गया गाल ब्लैडर ठीक है। उसके बाद ये स्टमक जहाँ पे यह ख़त्म होता है ड्यूडिनम ठीक है ना। हाँ ये ड्यूडिनम ड्यूडिनम और ये यहाँ पे आ गया जिज्यूनम ये देखो आप जिज्यूनम ठीक है। This is jejunum this is ileum ये जो नीचे है एंडिंग के पोर्शन पे ये इलियम ठीक है। तो ये सारा पोर्शन जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में कवर होता है, ठीक है ना। हाँ तो ये आप ये छोटा सा देख सकते हो, ये स्टमक के नीचे ये पेनक्रियास है, ठीक है ना। और ये वाला जो है इसको बोलते हैं ट्रांसवर्स कोलन ये, ठीक है। Then this one is descending colon ये जो नीचे आ रहा है डिसेंडिंग कोलन ठीक है। और ये है असेंडिंग कोलन ये जो यहाँ से ऊपर जा रहा है, ठीक है, असेंडिंग कोलन। और ये आ गया सीकम, ये अपेंडिक्स के साथ सीकम, ठीक है ना। उसके बाद ये है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ठीक है, हाँ। और ये है एनल कैनाल और नीचे एनस, और ये वाला एरिया है रेक्टम, और इसको बोलते हैं सिग्माइड कोलन, दिस वन, ठीक है ना। और फिर ये वाला पोर्शन जो था जिज्यूनम, ठीक है, जिज्यूनम, इस ये जो यहाँ पे इस जिज्यूनम को नीचे ब्रॉड करके दिखाया गया ऐसा होता है, ठीक है। ये जो यहाँ पे छोटा सा दिख रहा है ना इंटेस्टाइन में जिज्यूनम, जिज्यूनम, तो इसको यहाँ ब्रॉड करके देखो तो ये ऐसा दिखता है, ठीक है, अंदर से ऐसा है। ये सेगमेंट ऑफ जिज्यूनम मॉडिफाइड करा गया, ठीक है ना, मैग्नीफाइड करा गया, बड़ा करके दिखाया, ठीक है ना। ये ऐसे ऐसे तो ये सिरोसा लेयर, ठीक है। ये आ गया longitudinal muscle, this one, then circular muscle, ठीक है ना। ये दूसरा लॉन्गिट्यूडनल मसल और सर्कुलर मसल, इन दोनों को कंबाइन बोलते हैं मस्कुलरिस एक्सटर्ना, ठीक है ना। ये सिरोसा लेयर, ये मस्कुलरिस एक्सटर्ना जिसमें ये लॉन्गिट्यूडनल मसल और सर्कुलर मसल आ जाता है। और उसके बाद थर्ड आ गया मतलब कि सब म्यूकोसा, उसके बाद म्यूकोसा, ये चार लेयर्स होते हैं ना, serosa, muscularis, sub mucosa, mucosa, ठीक है ना। तो हाँ बीच में ये वाला जो पोर्शन है छोटे छोटे दिख रहा है आपको, जो ये ऐसा मतलब कि थोड़ा फिंगर लाइक ऐसे स्ट्रक्चर, ठीक है। इसको अगर हमने मॉडिफाइड कर मतलब कि मैग्नीफाइड करा है, ठीक है, म्यूकोजल विलाई बोलते हैं इसे, इसको बोलते हैं क्या, म्यूकोजल विलाई, ठीक है, म्यूकोजल विलाई होता है ये, ठीक है। तो ये म्यूकोजल विलाई है, ठीक है। इसको मैग्नीफाई करा हमने, बड़ा करके दिखाया तो ये ऐसा दिखता है, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ म्यूकोजल विलाई, ठीक है। तो हाँ, तो इसमें जो है ये छोटे छोटे ऊपर माइक्रो विलाई होते हैं, ये बीच में आर्ट्रियोल होता है ब्लड का, ठीक है ना, और ये बीच में छोटी छोटी कैपिलरीज भी हैं, ठीक है, और इसी में न्यूरॉन्स भी हैं, फिर वीनस का छोटा विन्यूल भी है, लैक्टियल भी हैं, ये इसमें ये लैक्टियल वाली डक्ट्स, ठीक है। हाँ, तो इसमें ये मस्क मस्क्यूलरिस म्यूकोजा है ये वाला, देन ये वेन जा रही है बीच में ब्लूश वाली, और अच्छा ये आर्टरी है, और ये लिम्फेटिक वेसल, ठीक है ना। और इसका जो है हमने ये वाला जो ऊपर टिप है, ठीक है ना, इसको विलस का टिप, ठीक है ना, इसको हमने माडी मैग्नीफाई करा तो ऐसा दिखता है अंदर से, ठीक है ना, ये वाला कि इसमें two cells of the villus epithelium showing brush border are absorptive cells, ठीक है, ये अब्जॉर्प्टिव सेल्स है माइक्रोविलाई के, एपिथेलियल सेल्स ऐसे, ठीक है ना। हम्म, तो उसके बाद हाँ ये जो हमने ये वाला इतना पोर्शन का हमने मैग्नीफाई करा तो ऐसे दिखेगा, ठीक है। इतने पोर्शन को हमने ये इस पूरे पोर्शन को हमने मैग्नीफाई करा तो ऐसे दिखेगा, ठीक है। हाँ, इसमें ये तो आगे टीथ, ठीक है, तो ये इसमें मसेंटर मसल वेरी इंपॉर्टेंट है, ये पूछ भी सकते हैं, मसेंटर ये मोथ वाली साइड में होते हैं, ठीक है ना, masseter muscles, M E S S C N T, masseter muscles, और ये बीच में टंग है, ठीक है ना। हाँ, और ये कान के पास में पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है, जो कभी कभी सूज भी जाते हैं, ठीक है। हाँ, तो ये है पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है, और ये इसके पैरोटिड ग्लैंड है, तो यहाँ से जो है ये पैरोटिड डक्ट जाती है जो कि सेलिवा माउथ में आता है, जिसकी वजह से, ठीक है। और सेलिवा के और भी हैं, ये टंग के नीचे भी हैं दो, ठीक है। एक को बोलते हैं सब सॉरी सब लिंगुअल डक्ट्स और मैंडिबुलर डक्ट, ठीक है ना। हाँ, तो ये आ गई सब लिंगुअल डक्ट, कौन से, ये जो ऊपर है सब लिंगुअल डक्ट, और जो थोड़े नीचे ये वाली दिख रही है, ठीक है ना, तो उसको बोलते हैं सब मैंडिबुलर डक्ट, ठीक है ना। और उसके साथ साथ जो है ये सब मैंडिबुलर सैलिवरी ग्लैंड है, कौन सा, ये वाला, ये है सब मैंडिबुलर, सब मैंडिबुलर सैलिवरी ग्लैंड है ये वाला, ठीक है, ये जो नीचे दिख रहा है आपको, और इसी की ये डक्ट है, ये जा रही है, इसको सब मैंडिबुलर डक्ट बोलते हैं, ठीक है। हम्म, ये जो इधर जा रही है, और ये सब लिंगुअल ग्लैंड ये है, ठीक है ना, सब लिंगुअल सैलिवरी ग्लैंड ये है, ठीक है ना, सब लिंगुअल सैलिवरी ग्लैंड ये है, और इसकी सब लिंगुअल सैलिवरी ग्लैंड की जो डक्ट्स हैं वो ये ऊपर छोटे छोटे दिख रही हैं सब लिंगुअल डक्ट्स, ठीक है। और सब मैंडिबुलर सैलिवरी ग्लैंड है ये, और इसकी जो सब मैंडिबुलर डक्ट है वो आपको ये दिख रही है, यहाँ से जा रही है, ठीक है। तो ये मतलब कि सब लिंगुअल और सब मैंडिबुलर डक्ट जो है ये नीचे से सैलिवा देते हैं और पैरोटिड ये पीछे से, ठीक है। तो हम्म।
ये आपने देख लिया होगा अच्छी तरह, ठीक है ना। हम्म, तो positions of different salivary gland हमने देखा, ये मेसेंटर मसल्स भी देख लिया होगा आपने। उसके बाद अगर हमने इतने एरिया को हमने जो है मैग्नीफाई करा, ये यहाँ से यहाँ तक पैनक्रियास स्टमक वगैरह आ गया, ठीक है, इसको हम देखते हैं, ऐसा दिखता है ये, ठीक है। ये है liver and its associated structures, ठीक है ना। तो ये देखो जी लीवर दिख रहा है, ये ऊपर आ गई एसोफेगस, ठीक है ना। हाँ एसोफेगस आई तो ये स्टमक है, स्टमक में जाके ओपन होगी, ठीक है, उस तरफ से। तो स्टमक का ऊपर पार्ट जो है इसको फंडस बोलते हैं, एफ यू फंडस। तो ये स्टमक है, ठीक है ना, ये इसकी बॉडी है, ठीक है, हाँ, और ये स्टमक है, ठीक है, और यहाँ से जो है ये लीवर है, ठीक है, दिस वन इज़ लीवर। तो लीवर में ये देखो हिपैटिक, राइट हिपैटिक डक्ट आ गई ये वाली, और ये है लेफ्ट हिपैटिक डक्ट, ठीक है ना। तो इनमें ये कॉमन एक कॉमन हिपैटिक डक्ट है, और ये नीचे जो है सिस्टिक, सिस्टिक डक्ट, हाँ देखो ये वाली जो है ये है कॉमन हिपैटिक डक्ट, और ये वाली जो छोटी दिख रही है ये है सिस्टिक डक्ट, ठीक है ना। और इसके साथ ये नीचे है गाल ब्लैडर, ठीक है। हाँ तो यहाँ से देखो ये सिस्टिक क्या नाम है, ये सिस्टिक डक्ट और ये कॉमन हिपैटिक डक्ट दोनों मिलके ये कॉमन बाइल डक्ट बनाते हैं, ठीक है ना। तो आके यहाँ पे ओपन होती है ड्यूडेनम में, ठीक है ना। तो ये ड्यूडेनम है, ये ऐसे आती हैं यहाँ पे ओपन होती हैं। देखो ये कॉमन हिप बाइल डक्ट आ गई ना, और इधर से ये मेन पेन क्रिया, ये जो पेनक्रियास है, ठीक है ना, पेनक्रियास की ये अंदर डक्ट है, इसको बोलते हैं मेन पेनक्रियाटिक डक्ट। और ये मेन पेनक्रियाटिक डक्ट और ये कॉमन बाइल डक्ट, ये दोनों मिल के जो है ड्यूडेनम में एक ही बन के ओपन होती हैं, ठीक है ना। कि इसको बोलते हैं कि हिपैटोपेनक्रियाटिक एम्प्यूला और ampulla of Vater W A V A T R Vater means opening guarded by sphincter of Oddi, ठीक है। यहाँ पे स्फिंक्टर ऑफ ओडाई गार्ड करते हैं, और ये ड्यूडेनम है, ठीक है ना। तो ये पूरा स्ट्रक्चर हमने पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम का देख लिया। अब हम कुछ एमसीक्यूज पढ़ेंगे, ठीक है ना। First MCQ is the given figure this one represents the human digestive system, identify A B C A B C D E, ठीक है ना। हाँ तो ये देखो ए इज पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है, A is parotid gland, B is liver, ये लीवर, सी इज पेनक्रियास, ठीक है, और डी इज सीकम, ये सीकम है, और ई इज वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, ठीक है। हम्म। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि the given figure shows the arrangement of different types of teeth in the jaw of one side. एक साइड का जा दिखाया गया ये, ठीक है ना। इनको बताना है ए बी सी डी ये कौन है, ठीक है। ए इज इंसीजर्स, ठीक है, ये जो सामने दो हैं हाफ साइड के, ठीक है, जितने इस तरफ हैं इतने सेम इस तरफ हैं, ठीक है, ये हाफ साइड के, मतलब दो इंसीजर इधर हैं तो दो इधर भी हैं, चार हो जाएंगे, ठीक है। हाँ तो ये आगे इंसीजर्स, ठीक है, पहला दूसरा इंसीजर, देन बी जो है ये कैनाइन है, ठीक है। कैनाइन के बाद आ जाते हैं दो प्री मोलर्स, ठीक है, मतलब मोलर से पहले प्री मोलर्स, और उसके बाद आ जाते हैं मोलर्स के ये तीन, ठीक है ना।
मोलर्स के आगे तीन, फिर दो प्री मोलर और एक कैनाइन, दो ये, तो आठ इधर हो गए, आठ इधर होंगे, आठ आठ सोलह, सोलह ऊपर सोलह नीचे बत्तीस अडल्ट की, ठीक है। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ के the diagram of large intestine, ये वाली दिखाई गई है, ठीक है ना, ऑफ अ मैन। हाँ, identify the parts labelled as A B C D, ठीक है, A B C D E F, ठीक है। हाँ, ए इज़ सीकम, ए जो है इसको बोलते हैं, सॉरी ए कहाँ पे, ये इसको बोलते हैं सीकम, ठीक है। बी को बोलते हैं वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है ये, ठीक है, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है B. C is ascending colon, ये असेंडिंग कोलन ऊपर जा रहा है, ठीक है। Then D is transverse colon, ये ट्रांसवर्स कोलन है। Then E is descending colon, ठीक है, ये है डिसेंडिंग कोलन, और एफ जो है सिग्माइड कोलन है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ के match column first with column second, select the correct answer. A column में है स्फिंक्टर, बी में है लोकेशन, ठीक है। पहला हम देखते हैं sphincter ani internus. Sphincter ani internus जो है ये है कहाँ पे, it, it is guarding the terminal part of alimentary canal, ठीक है, स्फिंक्टर एनी इंटरनस। दूसरे वाला आ गया जी कार्डियक स्फिंक्टर। कार्डियक स्फिंक्टर जो है it is between oesophagus and anterior stomach, उसके दरमियान में होती है कार्डियक स्फिंक्टर, ठीक है, between oesophagus and anterior stomach, ठीक है, cardiac sphincter. Third is sphincter of Oddi. Sphincter of Oddi जो है ये है at the opening of hepatopancreatic ampulla into the duodenum, ठीक है, वहाँ पे स्फिंक्टर ऑफ ओडाई है। Then fourth is ileocaecal sphincter. Ileocaecal sphincter जो है it is between small intestine and large intestine, ठीक है। उसके बाद है पाइलोरिक स्फिंक्टर जो है, पाइलोरिक स्फिंक्टर जो है it is between duodenum and posterior stomach, ठीक है, पाइलोरिक स्फिंक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ के given diagram represent the T S transverse sections of gut, identify the A B C D, ठीक है। ये गट का एक ट्रांसवर्स सेक्शन ऐसे काटी गई है, ठीक है ना, तो ये पार्ट्स बताना है, ठीक है। हाँ, और ये सेंटर में आ गया ल्यूमन, ठीक है ना, आप जानती हो। ए बी सी डी को आइडेंटिफाई करना है। ए इज़ सीरोसा, ऊपर की लेयर सीरोसा, ठीक है। उसके बाद दूसरी लेयर सेंटर वाली वो आ गई मस्क्यूलरिस, ठीक है। तीसरी लेयर आ गई सब म्यूकोसा, तीसरी इज़ सब म्यूकोसा और फोर्थ इज़ म्यूकोसा, ठीक है। मतलब कि सीरोसा, मस्क्यूलरिस, सब म्यूकोसा और म्यूकोसा, चार लेयर्स आ गई, ठीक है ना। नेक्स्ट ट्वेल्थ क्वेश्चन है कि डायग्राम गिवन बिलो रिप्रेजेंट, ये डायग्राम, ठीक है ना, हाँ, कि the diagram given given below represents a section of small intestine mucosa. ये जो म्यूकोजा होता है ना, ये फोर्थ वाला, ठीक है, डी जैसे ये म्यूकोजा इसमें है, ठीक है ना। हाँ, तो म्यूकोजा सब इंटर, स्मॉल इंटेस्टाइनल म्यूकोजा की डायग्राम दी गई है, ए बी सी को आइडेंटिफाई करना है। ये देखो, ये म्यूकोजा स्मॉल इंटेस्टाइन का म्यूकोजा बताया गया, ठीक है ना? उसमें ए बी सी जो है ये बताए गए, इनको बताना है, ठीक है? तो कुछ पार्ट बताए गए जैसे ये एक आर्टरी है और ये वेन है, ठीक है ना? हम्म। तो हमने A B C A is villi A जो है ऊपर इसको क्या बोलते हैं? विलाई। और बी जो इसके बीच का रिप्रेजेंट करता है ये क्या है? बी इज़ लैक्टियल, ये जो बीच में है इनको बोलते हैं लैक्टियल, लैक्टियल, ठीक है ना? हाँ, then C is crypts, C is crypts, ये जो सी जो है ना इसको बोलते हैं क्रिप्ट्स, ये वाला सी इज़ क्रिप्ट्स, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the given diagram shows a duct system of liver, gall bladder and pancreas, write the names of ducts from A to D, ठीक है, ए टू डी ये क्या है? It is a duct system of liver, gall bladder and pancreas, ठीक है, ये पैनक्रियास का, ये लीवर का, ये गाल ब्लैडर का, ठीक है ना। हाँ, इनके बारे में बताना, ठीक है। ये देखो ऊपर आप डक्ट्स फ्रॉम लीवर, ठीक है, ये आप देख सकते हो, ये पैनक्रियास है, ये ड्यूडिनम है, ठीक है ना। बाकी और ये ए बी सी बताना। A is cryptic duct, A जो है ना this one is cryptic duct, liver से आ रही है, ठीक है। B is common bile duct, ठीक है, जब ये क्रिप्टिक डक्ट और ये मिल जाती हैं तो ये बन जाता है, हाँ ये बी कॉमन बाइल डक्ट बन गई, ठीक है ना। C is pancreatic duct, C जो है ये पैनक्रियाटिक डक्ट है। डी इज़ हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट, तो ये जो डी है ना ये हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट, ठीक है ना, ये कंबाइन वाली। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि match column first with column second and select the correct answer, ठीक है ना। हाँ, पहला है हिपैटिक लॉब्यूल जो है ये ग्लिसन्स कैप्सूल में होता है, ठीक है, हिपैटिक लॉब्यूल ग्लिसन्स कैप्सूल में। देन क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन जो है ये बेस ऑफ विलाई में होता है, crypts of Lieberkuhn base of villi में। देन स्फिंक्टर ऑफ ओडाई जो है हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट के पास होता है। देन क्रिप्टिक डक्ट जो होती है ये गाल ब्लैडर में, ठीक है ना। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि match column first with column second and select the correct answer. इसमें है टाइप ऑफ सेल्स और इसमें सिक्रीशंस, ठीक है। पहला आ गया बीटा सेल जो है, ठीक है, पेनक्रियास के, वो क्या करते हैं, वो इंसुलिन सिक्रीट करते हैं बीटा सेल्स, ठीक है। उसके बाद मास्ट सेल्स जो हैं, मास्ट सेल्स क्या करते हैं, आंसर है मास्ट सेल जो है ये हिस्टामिन को सिक्रीट करते हैं, मास्ट सेल्स, ठीक है। देन है पैनथ सेल, पैनथ सेल जो स्मॉल इंटेस्टाइन के वो क्या करते हैं, लाइसोजाइम सिक्रीट करते हैं। उसके बाद असीनर सेल्स जो हैं ये क्या करते हैं, ये पेनक्रियाटिक एंजाइम्स को सिक्रेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which part of the mammalian alimentary canal does not secrete any enzyme, answer है एसोफेगस। एसोफेगस कोई एंजाइम सिक्रेट नहीं करता, बाकी मोस्ट स्टमक ड्यूडेनम सिक्रेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि match column first with column second and select the correct answer. इसमें टाइप ऑफ सेल्स, इसमें सिक्रीशंस, ठीक है। जो पेप्टिक सेल्स हैं ये प्रो एंजाइम सिक्रेट करते हैं, ठीक है।
ओसेंटिक सेल्स जो हैं ये एच सी एल सेक्रेट करते हैं। गोबल गोबलेट सेल्स जो हैं ये म्यूकस सेक्रेट करते हैं, ठीक है ना। हाँ next question, match column first with column second, select the correct answer, ठीक है ना। जो हाँ जो म्यूकस नेक सेल्स हैं ये म्यूकस सेक्रेट करते हैं, ठीक है, जैसे ओसेंटिक सेल इनको बोलते हैं, ठीक है। देन पेप्टिक और चीफ सेल्स जो हैं ये पेप्सिनोजन सेक्रेट करते हैं, और पैरेटल या ओसेंटिक सेल्स, ठीक है, ये दोनों नेम सेम ही है, पैरेटल ओसेंटिक सेल्स जो हैं ये एच सी एल्स और इंट्रिंसिक फैक्टर सेक्रेट करते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि match column first with column second, select the correct answer, ठीक है ना। पहला जो आ गया this one, Von Kupffer cells जो हैं ये लीवर साइनोसाइट्स में होते हैं, ठीक है। Von Kupffer cells liver sinusoids में, बीटा सेल्स जो हैं ये आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस में होते हैं, ठीक है ना, पेनक्रियास में। देन ओसेंटिक सेल जो है स्टमक में होते हैं, क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है ना। Next question is match column first with column second, select the correct answer, ठीक है ना। तो गो गोबलेट सेल्स जो हैं म्यूकस सेक्रेट करते हैं, लाइसोजाइम जो है ये एक एंटीबैक्टीरियल एजेंट है, ठीक है ना। सेलिवा जो है ये सब लिंगुअल ग्लैंड भी सेक्रेट करते हैं, और सेंटिक सेल जो है एच सी एल सेक्रेट करते हैं। Next question is examine the figure of gastric gland. Gastric gland की फिगर है and given below and identify the label parts A to D, ठीक है। ये गैस्ट्रिक ग्लैंड की फिगर है, ये हमने ए बी सी डी ये बताना है, ठीक है ना। हाँ, ए इज ओसेंटिक सेल्स, ये क्या है ओसेंटिक सेल्स, ठीक है। उसके बाद बी, ये जो है ये क्या है, ये है चीफ सेल्स, ये बी जो है चीफ सेल्स हैं, ठीक है ना। सी जो है ये क्या है, सी जो है ये म्यूकोजल म्यूको म्यूकस सेल्स हैं, सी इज ये बीच में काले काले क्या है म्यूकस सेल्स, ठीक है। हाँ, और डी क्या है, ये है अर्जेंटाफिन सेल्स, डी जो है अर्जेंटाफिन सेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि pepsin pepsin enzyme converts proteins into, answer है पेप, पेप्टियोसिस एंड पेप्टोन्स में कन्वर्ट करता है पेप्सिन, ठीक है ना। उसके बाद ये क्वेश्चन देखते हैं कि various types of movements are generated by which layer of small intestine, answer है मस्कुलरिस लेयर जो है मूवमेंट्स करती है। Then the enzyme enterokinase helps in the conversion of, answer है ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में करती है, ठीक है, इंटीरोकाइनेज। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि match column first with column second, select the correct answer, ठीक है। तो जो सैलिवरी अमाइलेज है ये स्टार्च पे काम करता है, बाइल साल्ट जो हैं लिपिड्स के लिए होते हैं, जो रेनिन होता है R E N N I N, rennin जो है मिल्क प्रोटीन्स पे काम करता है, मतलब लैक्टोज वगैरह पे, और जो पेप्सिन जो है ये प्रोटीन्स पे एक्शन लेता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which which one of the following is correct matching of the site of action on the given structure, given substrate, the enzyme acting upon it and the end product. कौन सा सही वाला है, सही ये वाला, ठीक है, कि स्मॉल इंटेस्टाइन में स्टार्च होता है, अल्फा अमाइलेज काम करता है, डाइसेकेराइड माल्टोज में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि fill in the blanks with appropriate enzymes that are required for the that are required for the following changes, ठीक है। हम्म। तो हाँ, ये डैश दी गई, पहली डैश में इंटीरोकाइनेज, दूसरी में रेनिन, थर्ड में राइबोन्यूक्लियस, फोर्थ में लाइपेज, ठीक है। पहली डैश में आएगा इंटीरोकाइनेज, ठीक है, इसमें इंटीरोकाइनेज के ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है इंटीरोकाइनेज, ठीक है। दूसरी डैश है casein, C A E S N, casein जो है इसमें रेनिन आएगा, ठीक है, कि जो रेनिन एंजाइम होता है ये कैसिन को पैराकैसिन और वे प्रोटीन्स में चेंज कर देता है, ठीक है, कौन, रेनिन। थर्ड में आएगा राइबोन्यूक्लियस, ठीक है, कि आरएनए को राइबोन्यूक्लियोटाइड्स में कौन चेंज करता है, राइबोन्यूक्लियस, ठीक है। और फोर्थ में आएगा लाइपेज, कि जो ट्राइग्लिसराइड्स को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कौन चेंज करता है, आंसर है लाइपेज, ठीक है ना, very important. Next question is कि which of the following is incorrectly represented. Incorrectly ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लियोटाइडेसिस न्यूक्लियोटाइड्स में कन्वर्ट करते हैं, नो, यहाँ पे न्यूक्लियेसिस आता है, ठीक है ना। हम्म, ये आप देख सकते हो कि न्यूक्लिक एसिड्स को जो है न्यूक्लियोटाइड्स में चेंज करता है कौन, न्यूक्लियेसिस। तो बाकी ये स्टेटमेंट सही गलत है, बाकी और सही है कि प्रोटीन्स को डाइपेप्टाइड्स में कौन चेंज करता है, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन और कार्बोक्सीपेप्टिडेज, ठीक है। फैट्स को डाई और मोनोग्लिसराइड में कौन चेंज करता है, लाइपेज। स्टार्च को माल्टोज में सैलिवरी अमाइलेज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि choose the wrong enzymatic reaction. वो तो सही है, ये वाली बी वाली गलत है कि लैक्टोज जो है लैक्टेज की प्रेजेंस में ये लैक्टोज जो है ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज में चेंज होता है, नो, ये लैक्टोज लैक्टेज की प्रेजेंस में ये टूटता है ग्लूकोज और गैलेक्टोज में, ठीक है ना, यहाँ पे फ्रक्टोज की जगह गैलेक्टोज आने, बाकी और सही है कि सुक्रोज एंजाइम जो है ये चेंज हो जाता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज में इन्वर्टेज एंजाइम की मदद से, ठीक है। पेप्सिनोजन जो है ये पेप्सिन में चेंज हो जाता है एच सी एल की प्रेजेंस में। माल्टोज जो है ये ग्लूकोज और ग्लू, ग्लूकोज और ग्लूकोज मतलब टू ग्लूकोज मॉलिक्यूल में चेंज होता है माल्टेज की हेल्प की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि a child took sugar cane and sucked its juice. एक मतलब कि गन्ने का लिया वो डंडा, ठीक है, और उसको चूस लिया किसने, एक बच्चे ने, ठीक है, उसका जूस चूस लिया। Regarding this which of the following is correct, ठीक है, इसके रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट सही है। आंसर ये है कि मतलब उसने गन्ने का जूस पिया तो मतलब सुक्रोज आया, ठीक है, ये सबस्ट्रेट है, इस पर किस एंजाइम ने काम करा, इन्वर्टेज ने, किसमें चेंज कर दिया इसको, site of secretion of enzyme, ये इन्वर्टेज ड्यूडेनम में सेक्रेट हुआ इन्वर्टेज, ठीक है, और क्या प्रोडक्ट बना, ग्लूकोज और फ्रक्टोज बन गए सुक्रोज से, ठीक है, तो ये एक्शन हुआ करेक्ट। तो ये यहाँ से डिटेल में देख सकते हो कि sugar, sugar cane contain sucrose which is a disaccharide. In the duodenum sucrose is acted upon by enzyme invertase which breaks down it into glucose and fructose, ठीक है, तो ये ड्यूडेनम में ये इन्वर्टेज एंजाइम काम करता है सुक्रोज पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following match is correct तो करेक्ट ये है कि इन्वर्टेज एंजाइम सुक्रोज पे काम करता है यस नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following processes is helped by bile salts answer है ये वाला कि फैट्स जब डाइग्लिसराइड्स में चेंज होती है ग्लाई डाइग्लिसराइड जब मोनोसेकेराइड्स में, ये बाइल सॉल्ट्स की मदद से होता है, ठीक है। फैट्स को लाइपेज की प्रेजेंस में डाइग्लिसराइड्स देन फिर लाइपेज जो है इसको मोनोग्लिसराइड में चेंज कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि kwashiorkor occurs due to answer है प्रोटीन डेफिशिएंसी से क्वाशियरकर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि select what is not true of intestinal villi among following ठीक है? इंटेस्टाइनल विलाई के रिलेटेड ये स्टेटमेंट गलत है गलत है कि they only participate in digestion of fat ये गलत है, बाकी और सही है कि इंटेस्टाइनल विलाई के they possess microvilli they increase the surface area they are supplied with capillaries and lacteal vessels ठीक है ना? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि hepatopancreatic duct opens into the duodenum and carries answer है both saliva and pancreatic juice next is one of the following is not a common disorder associated with digestive system answer है टेटनस टेटनस डाइजेस्टिव से नहीं जुड़ी है, बाकी डायरिया जॉन्डिस और डायसेंट्री जो है ये जो है डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड है। क्या आप डिटेल में आंसर दे सकते हो कि tetanus is caused by bacterium Clostridium tetani its symptoms are spasms of muscles of jaw and face and severe pain diarrhoea is the frequent defecation of liquid faeces jaundice is the disease of liver dysentery is an inflammation disorder of intestine next question है a gland not associated with alimentary canal is adrenal adrenal gland इससे नहीं जुड़ा हुआ, बाकी pancreas liver salivary gland alimentary canal से जुड़े हुए हैं। ये डिटेल में देख सकते हो कि adrenal glands are located on the top of the kidneys adrenal glands are hormone secreting glands and do not take part in digestion next question is के match column first with column second select the correct answer ठीक है? पहला आ गया कि बायोमोलिक्यूल्स ऑफ़ फ़ूड जो है हाँ they converted into simple substances ठीक है? Then human digestive system जो है, इसमें एलिमेंट्री कैनाल और एसोसिएटेड ग्लैंड आते हैं। देन स्टमक जो है, ये J shaped bag like structure है। देन थीकोडांट का मतलब होता है कि embedded in jaw bones teeth thecodont वो जो जा बोन्स में एम्बेडेड हो। देन सीरोसा जो है, ये it is an outer wall of the visceral organ serosa. Next column है match column first with column second select the correct answer ठीक है? पहला है ड्यूडेनम ड्यूडेनम जो है सी शेप्ड स्ट्रक्चर है emerging from the stomach yes then epiglottis जो है it is a cartilaginous flap epiglottis ठीक है? कार्टिलेजिनस फ्लैप है। देन ग्लाटिस जो है ग्लाटिस जो है it is the opening of the wind pipe ठीक है? Glottis is the opening of the wind pipe caecum जो है it is a small blind sac होता है सीकम ठीक है ना?
नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ के match match the enzymes with their respective substrates and choose the right one among following options, ठीक है ना। हम्म। तो लाइपेज जो है फैट्स पे काम करता है, ठीक है। न्यूक्लियस एंजाइम जो है ये न्यूक्लिक एसिड पे एक्शन लेता है। कार्बोक्सी पेप्टिडेज एंजाइम जो है ये प्रोटीन्स, पेप्टोन्स और प्रोटियोसिस पे काम करता है। कौन सा? कार्बोक्सी पेप्टिडेज। Then डाईपेप्टिडेज जो है ये डाईपेप्टाइड्स पे काम करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज के dental formula of in human beings is, answer है इक्कीस सौ तिराई बटा इक्कीस सौ तिराई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज हमारा two one two three by two one two three. Next question is के liver is the largest gland and is associated with various function, choose one which is not correct. हाँ, कि ये जो secretion of hormone called gastrin ये लीवर का काम नहीं है, ठीक है, बाकी और सही है कि लीवर जो है metabolism of carbohydrate, fat, metabolism of carbohydrate होता है यहाँ पे, डाइजेशन होती है फैट की और फॉर्मेशन होती है बाइल की, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म लीवर में, फैट की डाइजेशन लीवर से, उसके जूस से, फॉर्मेशन ऑफ बाइल लीवर में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि mark the right statement among the following. Correct statement ये है कि trypsinogen is an inactive enzyme, yes, ठीक है, ये सही है। So thank thank you very much. हमने कोई पैंतीस क्वेश्चन पढ़ लिए, उम्मीद है काफ़ी फ़ायदेमंद रही होगी। गॉड ब्लेस यू, अल्लाह हाफिज़।